तो सर फिर हम कैसे करेंगे मतलब हम तो मालूम
किसी से भी करेंगे, दिक्कत वाली बात नहीं। जो अपडेटेड है तो वो चैप्टर ही नहीं पढ़ेंगे। मेरे को तो पता है ना सिलेबस, मैं आपको बताता रहूँगा कौन सा सिलेबस डिलीट हो गया है, कौन सा नहीं हुआ है। तो पहले आपको बता दिया है कि प्रोड्यूसर्स बिहेवियर वाला चैप्टर डिलीट है। ओके, तो unit number 3 chapter number 9 supply and producer behaviour, और चैप्टर 9 हम पढ़ रहे हैं सप्लाई एंड इलास्टिसिटी। आपको सिंपल ध्यान में रखना है, दिमाग में रखना है, हम लोग सप्लाई वाला चैप्टर पढ़ रहे हैं जी, ठीक है, सप्लाई हम पढ़ रहे हैं। ओके,
ओके सर।
हाँ जी, तो यहाँ पे सबसे पहले पॉइंट पे आएंगे और सबसे पहले पॉइंट में हमें पढ़ना है मीनिंग ऑफ सप्लाई, यानी सप्लाई कहते किसे हैं। तो कुछ याद हो आपको सप्लाई के बारे में, कुछ बता सकते हो, कुछ पढ़ा हो पहले से या बिल्कुल नहीं पढ़ा है? हाँ जी, कौन बताएगा? एनीवन? और मेरे पास पता है क्या सीबीएसई का भी मटेरियल होता है, समझ रहे हो? खैर कोई बात नहीं, हाँ हाँ वेबसाइट से।
सर ऑफिशियल से ले लेते हैं।
बताओ जी बताओ, कौन बताएगा सप्लाई का मीनिंग?
सर सप्लाई के बारे में।
हाँ जी ऐशल, बोलो भाई ऐशल, पढ़ा तो है सप्लाई, कुछ बताया था मैडम ने, याद है, भूल गए, दोबारा से बताऊं क्या है, या पहले से कुछ पता है? नहीं तो मैं बताऊंगा ही, टेंशन ना लो। बोलो भाई ऐशल, हाँ ना कुछ नहीं?
क्या सर?
हाँ जी, सप्लाई का मीनिंग। अच्छा, जैसे ही मैं सप्लाई कहता हूँ तो दिमाग में क्या आता है जी सैम, बताना जरा आप। What do you think about supply?
और सर
हाँ जी, डिमांड का याद है क्या मीनिंग? डिमांड तो टर्म वन में पढ़ भी लिया था आप लोगों ने।
सर जो प्रोडक्ट्स जो प्रोड्यूसर होते हैं वो प्रोड्यूस करके उसको मार्केट में सप्लाई करते हैं ताकि कंज्यूमर खरीद सके।
हाँ, कुछ तो सही बोला है आपने। यस सैम, देखो सैम, हाँ बोलो बोलो बोलो।
सर अ, जो सर हम अ, चीज़ें बेचते हैं उनको मतलब मार्केट में गिवन प्राइस में उनको सप्लाई कहते हैं।
हम्म, ओके ओके। अब मेन यहाँ पे सुनना है आपने। <clears throat> देखो, जब हम डिमांड पढ़ रहे थे ना, तो डिमांड में हम लोग ना कंज्यूमर थे। डिमांड कौन करता है? कंज्यूमर करता है। सप्लाई कौन करेगा? सप्लाई जो है ना प्रोड्यूसर करता है, फर्म करता है, सेलर करता है। सप्लाई मतलब जो बना के बेचेगा, बेचने वाला, समझ रहे हो आप?
सबसे पहली बात समझ रहे हो कि नहीं?
Okay sir.
तो जब हम डिमांड का चैप्टर पढ़ते थे तो हम कंज्यूमर होते थे उस टाइम पे। अब इस चैप्टर में इवन जो है ना प्रोडक्शन वाला हो, कॉस्ट वाला हो, रिवेन्यू वाला हो, यूनिट नंबर जो 3 है सप्लाई वाला हो, इन सभी चैप्टर्स में टर्म 2 भी चल रहा है, तो इन सभी चैप्टर्स में हम लोग प्रोड्यूसर रहेंगे, मतलब दुकानदार, सेलर या जो गुड्स को बनाता है, प्रोड्यूसर्स, ठीक है। तो ये दिमाग में फिट रखना है। अब हम लोग कंज्यूमर नहीं है, ओके।
जी सर।
तो हम लोग क्या हैं, हम लोग का ये फैक्ट्री है, मान लो हम लोग प्रोड्यूसर्स हैं, हम लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं, we are producer, we are supplier. हम लोग पेन का प्रोडक्शंस कर रहे हैं और सप्लाई कर रहे हैं, हम लोग अब कंज्यूमर नहीं है। तो सप्लाई का सिंपल मतलब क्या हो गया हमारे लिए? सप्लाई का मतलब हम क्या कर रहे हैं भाई, सप्लाई का मतलब हम लोग किसी न किसी चीज़ का सप्लाई कर रहे हैं मार्केट में, गुड्स एंड सर्विसेज का सप्लाई कर रहे हैं, किसको? कंज्यूमर्स को दे रहे हैं। हाँ जी, फोन आ गया, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो सप्लाई का मीनिंग आपने लिखना है नंबर वन, नंबर वन में मीनिंग ऑफ सप्लाई लिखना है तो लिखो जी सप्लाई का meaning. Supply Refers to, supply refers to, या सिंपल लिखो ना, supply of a commodity, supply of a commodity, commodity भी हो सकता है, गुड्स एंड सर्विसेज भी हो सकता है, तो हम कमोडिटी की बात करें।
ji.
Supply of a commodity refers to, refers to लिखो जरा, मैं लिखा रहा हूँ,
रेफर्स टू कमोडिटीज जी sir.
Supply of a commodity
अच्छा सर, हाँ sir.
refers to, हाँ जी, various quantity of goods and services या various quantity of commodity. Supply of a commodity refers to quantity of a commodity, हाँ जी, that are produced by the producer and willing to sell. Producer लिख लो, फॉर्म लिख लो, that are, अब क्या लिखोगे पूरा पूरा, एक काम करो ना, That the producer, producers are willing to, willing to sell at given price and given period of time. Sell at given price and given period of time.
sir price
ये लिख लो आप। हाँ जी,
प्राइस चेंज कर सकते हैं क्या? ये परमानेंट रहता है सर प्राइस?
ये डेफिनेशंस की बात कर रहे हो आप?
हाँ सर, इसमें तो आपने लिखा है ना सर विलिंग टू सेल।
हाँ हाँ, डेफिनेशन जो है आप चेंज कर सकते हो। प्राइस जो है ना, प्राइस जो है चेंज होते रहता है भाई। कमोडिटी का प्राइस क्या होता है चेंज। भाई अभी ऑयल की कीमत कुछ दिन पहले सौ रुपये के अराउंड हुआ करती थी, डेढ़ सौ रुपये हो गया, फिर दो सौ रुपये हो गया, फिर घट के एक सौ साठ। तो इसीलिए इसमें ये तीन बातें बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है। एक तो गिवन प्राइस, एक तो आपका गिवन प्राइस और गिवन पीरियड ऑफ टाइम, मतलब कि डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे डिफरेंट डिफरेंट प्राइजेज उस कमोडिटी का होते रहता है। तो इसमें चार वर्ड इंपॉर्टेंट है, quantity, commodity, price and time. ये चार चीज़ आपका डेफिनेशन में मेंशन होना बहुत ज़रूरी है सप्लाई के डेफिनेशन में।
क्या
बाकी आप, बाकी चीज़ें आप चेंज कर सकते हो, अपने हिसाब से डेफिनेशन लिख सकते हो। तो supply of a commodity refers to what? Quantity of a commodity are supplied by supplier at given price at a particular point of time या गिवन पीरियड ऑफ टाइम। और सप्लाई को हम लोग स्टॉक भी कहते हैं, सॉरी स्टॉक कह रहा हूँ, फ्लो कंसेप्ट भी कहते हैं,
सर हो गया।
है जी। तो डेफिनेशन आप अपने बुक के अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हो, कोई उतनी बड़ी बात नहीं है। ओके,
ओके सर।
हाँ जी, लिख लिया जी ऐशल।
तो अभी सिर्फ हम दो ही बच, अभी है क्या और कोई आएगा और क्लास?
हाँ, दो जने हैं, एक जने का स्कूल का क्लास चल रहा है, एक जने लग रहा है छुट्टी पे है। है Accounts में कौन कौन है जी ऐशल?
Accounts में कितने बच्चे हैं सर? सर मतलब नाम।
यहाँ पे आप लिखो ज़रा, सेकंड टॉपिक बना लो, supply and Quantity supplied, supply and quantity supplied, इन दोनों में डिफरेंस होता है, ठीक है जी। तो इसके नीचे आप क्या करोगे, एरो दे के लिखना है, हाँ जी। सप्लाई का मतलब क्या, सप्लाई का जो डेफिनेशन अभी लिखा है वही सेम चीज़ है। सप्लाई का मतलब क्या होता है शॉर्ट में, अ प्रोड्यूसर और firm, a firm ready to sell, ready to sell commodity, है ना, a firm ready to sell, ready to sell, ठीक है जी, a commodity at different prices, ready to sell quantity of a commodity at different prices at different point of time, okay. लेकिन क्वांटिटी सप्लाइड का मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनना। क्वांटिटी सप्लाइड का मतलब क्या होता है, quantity which a producer is ready to sell at a specific price. It refers to, simply क्या लिख लेना, it refers to a specific quantity, specific commodity which a firm oblique producer ready to sell at a specific price. जब स्पेसिफिक कमोडिटी को स्पेसिफिक प्राइस पे प्रोड्यूसर सेल करने के लिए रेडी होता है तो हम लोग उसे बोलते हैं क्या, क्वांटिटी सप्लाइड। कि भाई पहले लिख लो फिर आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर आपको समझ में आ जाएगा। तो सप्लाई, हाँ जी,
सर ये ये क्वालिटी सप्लाई में सर बार्गेन एग्जांपल आ सकता
क्वालिटी नहीं है, क्वांटिटी है, क्वांटिटी,
ओ सॉरी क्वांटिटी है मुझे क्वालिटी लिखा था सॉरी।
क्वांटिटी, क्वांटिटी, ना ना ना, क्वांटिटी
सर बार्गेन हो सकता है इसका एक एग्जांपल सर?
अभी आपको बताता हूँ ना, ये लिख लिया आपने या देखो सुन लो आप, बता देता हूँ फिर समझ जाना आप।
हाँ सर जी।
देखो अगर मैं कहता हूँ सप्लाई, सप्लाई का मतलब क्या होता है जी, अलग-अलग प्राइस पे अलग-अलग क्वांटिटी बेचते जाते बेचते जाते बेचते जाते, है ना। अब प्रोड्यूसर जो है, एक, एक कोई प्रोड्यूसर या फर्म जो है ready to sell quantity of a commodity at a particular point of time at given price.
जी सर।
तो मान लो आज का डेट चल रहा है, आज मैं, आज मैं मान लो पेट्रोल जो है नब्बे रुपये बेच रहा हूँ, बेच रहा हूँ नब्बे, जिसको खरीदना है खरीदते जाओ, नब्बे रुपये पेट्रोल, नब्बे रुपये। कल का जैसे दिन हुआ मैंने कहा भाई नाइन्टी वन रुपीज़ पेट्रोल बिक रहा है, जिसको लेना है खरीदते रहो जितने लीटर है जी। अब क्वांटिटी सप्लाइड क्या होता है सुनना। मान लो एक कस्टमर आता है मेरे पास, कहता है देखो भैया मेरे को एक लीटर पेट्रोल चाहिए। तो मैंने कहा देख भाई आज का रेट है नाइन्टी रुपीज़, तुम्हें लेना है तो नाइन्टी रुपीज़ देने पड़ेगा। लेकिन फिर उस कस्टमर ने मेरे से क्या कहा कि भाई मेरे को एक लीटर पेट्रोल नहीं चाहिए, मेरे को सौ लीटर पेट्रोल चाहिए। तो कस्टमर कह रहा है कि अगर मैं सौ लीटर लूँगा तो कुछ तो डिस्काउंट कर दो। नॉर्मली हम कोई भी चीज़ लेने जाते हैं तो ऐसा बोलते हैं ना कि भाई एक लीटर लूँगा तो इतने, सौ लीटर लूँगा ना थोड़ा सा डिस्काउंट दे दे।
जी सर।
तो प्रोड्यूसर ने क्या, क्या कहा, मैं प्रोड्यूसर हूँ, मैं सेलर हूँ, मैंने क्या कहा ठीक है भाई देख एक लीटर लेगा तो नब्बे रुपये देना होगा, अगर तू सौ लीटर लेगा ना तो हम तेरे को एक परसेंट का डिस्काउंट दे देंगे, या सौ लीटर लेगा ना तो मैं तेरे को जो है अस्सी रुपये पचास पैसे पर लीटर लगा दूँगा।
तो सर
होता है कि नहीं होता इस टाइप से? तो स्पेसिफिक क्वांटिटी, उसने सौ लीटर हमसे मांगा, स्पेसिफिक क्वांटिटी मांगा हमसे, सप्लाई, समझ रहे हो, और उतनी हम सप्लाई कर रहे हैं, तो क्वांटिटी सप्लाइड, समझ रहे हो आप, तो स्पेसिफिक प्राइस पे हम उसको दे रहे हैं, तो स्पेसिफिक प्राइस पे specific quantity of a commodity जब सप्लाई किया जाता है तो उसे बोलते हैं क्वांटिटी सप्लाइड। समझ में आ गई बातें?
अच्छा मैं अ, हाँ ठीक है सर। तो अब मतलब इसमें आपने जो डिस्काउंट लगाया वो भी इंक्लूड होगा?
ये यहाँ पे क्वांटिटी की जगह क्वांटिटी लिख लो ना, ये थोड़ा सा ये गड़बड़ हो गया है। स्पेसिफिक यहाँ पे आपको लिख लेना है स्पेसिफिक क्वांटिटी, मैंने बोला सही सही है, बस यहाँ पे लिखना थोड़ा सा वो हो गया। तो जब स्पेसिफिक प्राइस पे एक स्पेसिफिक क्वांटिटी को बेचा जाता है तो उसे हम बोलते हैं क्या, क्वांटिटी सप्लाइड बोलते हैं। ऐशल समझ में आया?
अब पूछो जी, कुछ पूछ रहे थे सैम।
ना सर, मैं कहता कि अभी आप बताया था कि उसने डिस्काउंट मांगा तो एक तरह से एक तरह से बार्गेन हो गई, तो बार्गेन आ सकता है सर एग्जांपल में मतलब इसके?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
ठीक है।
और जब भी आपको डिफरेंस या मीनिंग कोई पूछेगा तो आप बता देना जी कि स्पेसिफिक सप्लाइड, स्पेसिफिक क्वांटिटी को स्पेसिफिक प्राइस पे जब कोई फर्म प्रोड्यूसर बेचता है, सेल करता है, रेडी टू सेल करता है, तो उसे हम क्वांटिटी सप्लाइड बोलते हैं कि इतनी क्वांटिटी हमने सप्लाई करा।
तो जब दो पार्टी एक दूसरे के एग्रीमेंट में हो सर कि मतलब अ, हाँ, ठीक है, ठीक है।
हाँ जी, बिल्कुल सही जवाब। ठीक है ऐशल, समझ में आ गया? चलो ये कॉपी कर लो आप, फिर इसके आगे बढ़ते हैं हम लोग।
हम्म, ना हो गया सर।
ओके, अब हम लोग बढ़ते हैं क्या, topic number third. Topic number third जो है वो है आपका क्या, सप्लाई स्केड्यूल। सप्लाई स्केड्यूल, हाँ जी, सप्लाई स्केड्यूल के अंदर आपने <clears throat> दो एरो लगाना है। अच्छा, एरो आपको इस पर ऐसा वाला एरो है नहीं, लेकिन है तो सही यार, हाँ है तो सही, मैंने कहा नहीं है एरो, ऐसे कैसे हो सकता है। हम्म, मैंने ढूंढ ही निकाला इसको, ये लो जी। तो number one, number one individual supply schedule, दूसरा आपका होता है क्या, हाँ जी, market supply schedule, individual supply schedule, दूसरा है आपको मार्केट सप्लाई स्केड्यूल लिखना है। तो दो ही होते हैं।
तो सर दो स्केड्यूल है इसमें सप्लाई स्केड्यूल।
हाँ जी, सेम, ये डिमांड में भी ऐसा ही होता था, डिमांड में भी एक इंडिविजुअल होता था और एक होता था आपका मार्केट।
Okay sir.
और सप्लाई स्केड्यूल इंडिविजुअल और मार्केट वाला होता है सेम। नेक्स्ट जो टॉपिक होगा हमारा सप्लाई कर्व्स होएगा, जिसके अंदर individual supply curve and market supply curve पढ़ना होता है। ठीक है जी,
अच्छा सर, सर डिमांड में भी यही है सेम?
हाँ जी, लेकिन यहाँ पे टॉपिक सेम है लेकिन मीनिंग अलग-अलग हो जाएगा, क्योंकि वो डिमांड है कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू, ये सप्लाई है, तो यहाँ पे प्रोड्यूसर पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा। ओके, ऑलवेज रिमेंबर, Economics के अंदर स्केड्यूल का मतलब क्या होता है? स्केड्यूल का मतलब क्या होता है? स्केड्यूल का मतलब होता है टेबल या टेबुलर रिप्रेजेंटेशन,
ठीक है, ओके सर।
ठीक है ना, टेबुलर रिप्रेजेंटेशन। और जब मैं कर्व की बात करता हूं तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, ठीक है ना, याद रख लेना है आपको।
Yes sir.
तो पहले तो फोर्थ टॉपिक भी लिख लो आप यहाँ पे, और फिर हम एक एक करके पढ़ेंगे। तो सप्लाई स्केड्यूल है। चौथा जो टॉपिक हमें पढ़ना होगा ना, वो पढ़ना होगा सप्लाई कर्व। ऐशल कॉपी कर रहे हो क्या? और इस कर्व का मतलब क्या होता है? ग्राफिकल,
Graphical representation. Yes sir.
yes, ठीक है जी। और इसमें भी दो लिखने हैं आपने,
So individual and market ना?
बिल्कुल सही जवाब। एक इंडिविजुअल हो जाएगा और एक हमारा मार्केट हो जाएगा। तो एक हमारा हो गया इंडिविजुअल और एक हो गया हमारा मार्केट। हाँ जी, ये वन था हमारा और ये हम लोग का सेकंड वाला है। <coughs> तो टॉपिक नंबर थ्री, अभी इसके बारे में पूरी डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे, मीनिंग, डेफिनेशन, ये वो सब।
हम्म सर, हो गया।
अब इसका मीनिंग यहाँ पे है जगह, इसी के आगे लिखा दूं।
सर मुझे अलग से लिखना पड़ेगा। ठीक है सर, लगा दो।
हाँ जी ऐशल, यहीं पे लिखा दे सामने सामने, बोलो।
Yes sir.
चलो, है ना, छोटा सा ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो शॉर्ट में लिख लेंगे। It refers to, it refers to supply schedule of an individual firm और producer. It refers to supply schedule of a individual,
So of individual बस।
हाँ, फर्म ऑब्लिक प्रोड्यूसर, ठीक है ना, इन द मार्केट। और मार्केट वाले में क्या लिख लेंगे, मार्केट वाले में क्या लिख लेंगे, अब बताओ जरा सोच के, क्या लिख सकते हैं हम मार्केट वाले में?
सर इंडिविजुअल का ऑपोजिट हो जाएगा मैनी।
ऑल, ऑल हो जाएगा, अपोजिट क्या होगा, ऑल कर देंगे हम,
हाँ सर। मैं भूल गया था यार क्या था ऑपोजिट।
है ना। इंडिविजुअल का मतलब अकेला, अब जो मार्केट में सारे होंगे, ऑल प्रोड्यूसर्स एंड फर्म्स, तो हम लोग लिख लेंगे क्या, it refers to supply schedule,
हाँ सर, वो तो हाँ सर। of all individual और firm.
yes, of All, ऑल इंडिविजुअल नहीं आएगा फिर, ऑफ ऑल फर्म्स Oblique producers
ठीक है सर। हाँ, ना, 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 वो गलती से आ गया था। Okay sir.
In the market. तो यहाँ पे वर्ड आया है अ इंडिविजुअल और यहाँ पे आया है ऑल, ऑल, ठीक है ना, ठीक है भाई।
हम्म।
और आप ना ये जो सप्लाई स्केड्यूल है तो इसका भी फिर मीनिंग लिख लेना आप यहाँ पे, सप्लाई स्केड्यूल का भी मीनिंग हो जाता है। एक एक चीज़, सारी चीज़ आपको लिखा दे रहा हूँ, जो भी पूछे।
सर आप भी ये पेपर करा मतलब ना सर, मतलब सप्लाई स्केड्यूल पहले करवाना चाहिए, लास्ट में करवा दिया, पूरा खराब हो गया नोट्स।
हाँ जी, क्या कह रहे हो? हाँ, खराब कैसे हो गया? या अच्छा यहाँ पे जगह नहीं है सप्लाई पे?
तो मेन टॉपिक का सबसे लास्ट में लिख रहे थे सर।
अच्छा कोई बात नहीं, नीचे लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है आप।
हाँ सर।
इसीलिए तो मैंने देखो ना इतना जगह जगह छोड़ छोड़ के बनाया है, दो दो लाइनें सब में, इसीलिए तो
जी सर।
है जी। अच्छा आप छोड़े नहीं थे दो दो लाइन,
ना सर, मैं उसका अलग से लिखना पड़ा फिर मुझे।
ओके कोई नहीं, अगली बार से कर देंगे।
ना ना ना, अरे ना सर, ऐसा मत कीजिए।
हम्म, हम्म, इसको छोटा कर दिया ना मैंने।
हाँ सर, बताइए सर।
हाँ तो सप्लाई स्केड्यूल का मतलब क्या होता है, ये जो टेबुलर रिप्रेजेंटेशन लिखा है ना, ठीक है ना, यही चीज़ इसमें थोड़ा वर्ड वाइड में लिखाना, वो, अ, मतलब कि दो लाइनें करके लिखानी और कुछ नहीं है।
सप्लाई।
तो it is a,
तो एक second.
it Is a tabular representation, It is a tabular representation. It is a tabular representation of, of, हाँ जी लिख रहा हो,
हाँ sir.
Okay.
Of
It is a tabular representation of different quantities of a commodity, of a commodity, commodity offered by producer oblique firm at different price and, and time. Short में लिख लिया तो different price and different time, तो अलग-अलग टाइम अलग-अलग प्राइस पे सेम।
सर इसमें टाइम क्या factor होगा? सर टाइम कैसे?
देखो जो सप्लाई का मीनिंग है ना, सेम वही मीनिंग है, समझ रहे हो आप? बस मैंने यहाँ पे जोड़ दिया है क्या, it is a टेबुलर रिप्रेजेंटेशन।
हाँ मेरा सर क्वेश्चन है कि मतलब सर इसमें टाइम का क्या मतलब होगा सर मतलब?
टाइम का इसलिए इंपॉर्टेंस है ना क्योंकि देखो सेम चीज़ जो है ना अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग उसकी प्राइस होती है ना। एक लीटर पेट्रोल की कीमत आज नब्बे रुपये है, कल को नाइन्टी वन हो सकती है, तो इसीलिए टाइम बदलेगा तो प्राइस ऑफ कमोडिटी भी बदलते रहता है।
अच्छा वैसे, अच्छा हाँ ठीक।
इसीलिए जब हम आगे पढ़ेंगे ना फैक्टर्स ऑफ सप्लाई, तो time is also a factor, according to time suppलाई also changes.
Okay sir.
ठीक है, same as it is supply curve में भी इसी टाइप से लिखाना है मेरे को, समझ रहे हो आप? सप्लाई कर्व का मीनिंग क्या हो जाएगा, सेम लिख दो जरा। टेबुलर रिप्रेजेंटेशन की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं सप्लाई कर्व में, graphical representation of different quantities of a commodity offered by firm producer at different price and time.
सर एक सेकेंड। table हाँ graphical.
लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते?
हाँ सर सेम ही मतलब करना है
हाँ जी ऐशल, क्या अब हम खुद से लिख सकते हैं मीनिंग ऑफ सप्लाई कर्व?
टेबुलर। हाँ सर आराम से।
लिखो जी।
सर एक सेकंड ये लिखने दो।
हाँ जी,
हाँ सर हो गया। तो सप्लाई मार्केट का भी लिख दिया सर मैंने।
कर्व का भी लिखना है जरा,
हाँ सॉरी कर्व का लिखा है मैंने सर। ना सर पहले सप्लाई मार्केट का वो लिखा है सर मैंने। उसमें मैंने टैब टैबलर के बदले वो लिख दिया मैंने टेबल और रिप्रेजेंटेशन।
ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ना,
सॉरी क्या है कर्व ग्राफिकल हाँ।
It is a graphical representation of, बताओ जी बताओ,
Different qualities of a commodity offered by the producer at different prices at time. हाँ सर लिख दिया।
है ना,
हम्म। सब कर सकते start sir individual supply curve से।
उसका भी लिखो जरा आप,
हाँ सर बोलिए।
Different quantities of a commodity
अच्छा
offered by a producer oblique firm at different prices, यहाँ पे प्राइजेस लिख लेना, and different point of time. ठीक है, अब इंडिविजुअल सप्लाई कर्व का डेफिनेशन क्या लिख लोगे बताओ जी बताओ। इंडिविजुअल, ए, सप्लाई कर्व का डेफिनेशन क्या लिख लेंगे? हाँ जी बताना, क्या नाम है, ऐशल।
हाँ सर इंडिविजुअल का ना
हाँ जी
क्या वो बताएगी इसमें मतलब?
आप ही बताओ,
अच्छा एक सेकंड सर बताते हैं। ये इंडिविजुअल का सर सेम ही होगा सर जैसे individual supply market refers to supply schedule of a individual firm producer in the market. यही होगा ना?
दोबारा बताओ आप।
ये कि individual supply market refers to supply schedule of individual firm producer producer in the market.
बिल्कुल ठीक है, सही है जी, सही है,
हाँ सर उसमें से इस, अ, क्या ये इंडिविजुअल सप्लाई शेड्यूल को हटा के सप्लाई मार्केट लगाना है बस, है ना?
बिल्कुल सही। It is a graphical presentation और रिप्रेजेंटेशन
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है।
ऑफ इंडिविजुअल सप्लाई शेड्यूल, of supply schedule, ठीक है जी, of an individual firm oblique producer. और जैसे ही आपने स्केड्यूल लिख लिया ना तो ऑटोमेटिकली क्वांटिटी और प्राइस और ये सारी चीज़ें समझ में आ जाती हैं, ठीक है जी। मेनली अ फॉर्म और अ प्रोड्यूसर लिखना है, ठीक है भाई।
ओके सर।
ऐशल कहाँ हो, लिख रहे हो? और मार्केट का मतलब क्या हो जाएगा, एन इंडिविजुअल की जगह ऑल लिख देना, दैट्स इट।
ऑल आ जाएगा सर।
तो इट इज़,
सर टेस्ट में इनके मतलब मीनिंग पूछा जा सकता है सर? मतलब
बिल्कुल बिल्कुल,
सर पर ये कुछ ज़्यादा इजी नहीं हो गया सर?
तो इसीलिए तो एक नंबर के आएँगे, ज़्यादा नंबर के थोड़े आएगा
और सर आपको लगता है कि हमारे जो इलेवेंथ के मतलब फाइनल होंगे वो ऑनलाइन होंगे क्या ऑफलाइन सर?
यार। अभी तो कुछ कह नहीं सकते, अभी सीबीएसई नोटिफिकेशन निकालेगा।
ना, आप, आप सर अपना ओपिनियन बताइए ना सर, सीबीएसई तो
और मेरा जो ओपिनियन है ना वो मे बी सीबीएसई जो है, अ, क्या कहते हैं, ऑफ ऑनलाइन भी ले सकती है।
ऑनलाइन।
हाँ जी, मे बी, और चांसेस रहेगा, बट सीबीएसई का ऑनलाइन इस तरीके का ऑनलाइन नहीं होएगा क्योंकि बोर्ड का एग्ज़ाम है। क्योंकि जो, अ, बड़े लेवल के ऑनलाइन एग्ज़ाम्स होते हैं ना, उसमें जो है कैमरे से मॉनिटरिंग भी किया जाता है पूरे तीन घंटे।
हाँ सर वो हमारे होता है सर।
हाँ, तो कैमरे से मॉनिटरिंग भी किया जाता है, वो रिकॉर्ड होता है। जैसे जो बड़े एग्ज़ाम्स होते हैं ना ऑनलाइन, जैसे एसएससी हो गया, यूपीएससी हो गया, बैंकिंग हो गया, तो, अ, वो टाटा वाले का वो क्या कहते हैं, अ, क्या कहते हैं, सेंटर्स होते हैं, कंप्यूटराइज जो सेंटर जहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर पड़ता है, तो, अ, कैमरेज भी ल-, अ, लगे रहते हैं, तो वो ऑनलाइन मॉनिटरिंग भी करते हैं ताकि, अ, चीटिंग वगैरह ना कर पाए। तो बोर्ड का है ना, तो इसकी वजह से। अब जैसे इलेवेंथ नाइन्थ इन सब में, अ, तो क्या होता है कि स्कूल्स वाले ही कराते हैं, तो कई बार बच्चे जो है कैसे भी एग्ज़ाम करके वो कर लेते हैं, फ़ोन करके, ये वो बहुत तकनीक होते हैं।
हम्म।
लेकिन बोर्ड वाले में जो है ऑनलाइन भी होएगा तो वो जो है आसान नहीं होएगा। <coughs> बट देखो क्या होता है। <coughs>
तो डर लग रहा है बस हो गया।
हम्म, डरने की बात नहीं है भाई, टेंशन नहीं लेने का। मेन तो बोर्ड वाले को डरने की टेंशन है।
सर मेरा पूरा एक महीना वेस्ट हो गया ना सर, इसलिए मेरा एक पूरा महीना वेस्ट हो गया ना।
हाँ जी, हाँ कोई बात नहीं, वो सारी चीज़ें कवर करा देंगे, डोंट वरी। और जब भी रिवाइज़ करना हो, फ़िलहाल तो अभी तक जो मैंने पढ़ाया है दो दो चैप्टर्स, उन सबका मैंने यूट्यूब पे अपलोड कर दिया है, Awdhesh Kumar चैनल का नाम।
सर आप करवाते मुझे तो हाँ सर, मैंने Subscribe करके रखा है आपको।
हाँ, उस पर आप, अ, जब दिल करे तब, और अभी रिवीजन क्लासेस वाला भी अलग से शॉर्ट वीडियो डालेंगे उस पर, कंसेप्चुअल वाली चीज़ें, छोटी-छोटी वीडियो। <coughs> हम्म, यहाँ तक हो गया ऐशल, आ जाओ। देखो हमने क्या-क्या पढ़ लिया अभी तक, ध्यान से सुनो।
हाँ सर,
हमने स्टार्ट करा है सप्लाई एंड प्रोड्यूसर बिहेवियर वाला यूनिट, यूनिट नंबर थर्ड। इस यूनिट में हमें कई सारे चैप्टर्स पढ़ने होते हैं। वैसे यहाँ पे आपको बता दूँ कौन-कौन से चैप्टर्स होते हैं। एक तो होता है आपका प्रोडक्शन, जो कि हमने पढ़ लिया है। दूसरा होता है आपका कॉस्ट, तीसरा होता है आपका रिवेन्यू। तो ये तीन चैप्टर्स हमने पढ़ लिए हैं। चौथा होता है प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम, जो कि हमें नहीं पढ़ना है इस साल। प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम वाला चैप्टर जो है आपको पढ़ना नहीं है, आउट ऑफ सिलेबस है। एंड लास्ट चैप्टर है supply and elasticity of supply, ये आपको पढ़ना है, तो हम ये वाला पढ़ रहे हैं।
तो सर चार सब चैप्टर आ रहे सर।
बिल्कुल सही जवाब, ठीक है जी।
पर सर हमारे में तो मतलब कुछ और था, आपको मैं देता हूँ।
तो चैप्टर नंबर 5, 6, 7, 8 और 9, तो ये 9 पढ़ना है। कोई बात नहीं, आप टेंशन मत लो। तो micro economics में यूनिट 3 और 4, ये दो ही यूनिट आ रहे हैं। यूनिट 1 एंड 2 जो है ऑलरेडी एग्जाम में आ चुका है। अब यहाँ पे आ जाओ जी। तो सबसे पहला टॉपिक हमने सप्लाई का पढ़ा। सप्लाई का मीनिंग, सप्लाई सिंपल मतलब क्या होता है, जब एक प्रोड्यूसर या कोई सेलर या ऑल प्रोड्यूसर और सेलर, क्योंकि इंडिविजुअल और मार्केट दोनों पढ़ना है, तो जब कोई प्रोड्यूसर या सेलर जो होता है या सप्लायर जो होता है या फॉर्म जो होता है, कोई भी क्वांटिटी ऑफ अ कमोडिटी को बेचने के लिए तैयार होता है, रेडी टू सेल। और रेडी टू सेल का मतलब क्या होगा, एट गिवन प्राइस या different price and given period of time या at a particular point of time, क्योंकि टाइम अलग-अलग रहेगा तो प्राइजेस भी अलग-अलग होगा, अलग-अलग समय पे सेम गुड्स का प्राइस अलग-अलग हो सकता है, इसीलिए, ठीक है जी। तो डिफरेंट पॉइंट ऑफ टाइम पे एंड डिफरेंट प्राइजेस पे जब वो रेडी टू सेल करने के लिए तैयार रहता है फर्म किसी भी गुड्स के क्वांटिटी को, तो उसे हम बोलते हैं सप्लाई। सप्लाई क्वांटिटी सप्लाई में डिफरेंट होता है। सप्लाई का मतलब सेम डेफिनेशन, क्वांटिटी सप्लाई का मतलब होता है स्पेसिफिक प्राइस पे स्पेसिफिक क्वांटिटी को जब बेचने के लिए तैयार होता है सप्लायर, तो उसे हम बोलते हैं क्या, क्वांटिटी सप्लाई। फिर हमने पढ़ा क्या, supply schedule and supply curve. Schedule का मतलब टेबुलर रिप्रेजेंटेशन, तो टेबुलर रिप्रेजेंटेशन किसका, प्राइस का और आपका क्वांटिटी सप्लाइड का, और ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ प्राइस का एंड क्वांटिटी सप्लाइड का। अब यहाँ पे जो है ना यही टॉपिक है, इसमें आप क्या करो, यहाँ पे ये लिखो जरा, फिर आपको और अच्छे से समझ में आएगा। नंबर 1, ये आपका है क्या, इंडिविजुअल।
सर एक सेकंड।
इंडिविजुअल सप्लाई स्केड्यूल जो होता है, मीनिंग तो ऊपर लिखा दिया है, यहाँ पे लिखना है आपको प्राइस, यहाँ पे लिखना है आपको क्यू एक्स। क्यू एक्स का मतलब है क्वांटिटी, और ये यूनिट्स में होता है और ये आपका रुपीज़ में होता है। मान लो प्राइस जो है आपका है ten rupees, nine rupees, ten, eight, six और फोर। तो सप्लाई क्या होएगा, मान लो टू हंड्रेड यूनिट्स है, वन हंड्रेड नाइन्टी यूनिट्स है, फिर है वन हंड्रेड एटी यूनिट्स और वन हंड्रेड सेवेंटी यूनिट्स। तो जब प्राइस दस रुपये है तो क्वांटिटी सप्लाई की जा रही है दो सौ। प्राइस आठ रुपये हो गया घट के, तो क्वांटिटी भी घट जाती है। जब प्राइस घटेगा तो सप्लाई भी घटता है, प्राइस बढ़ता है तो सप्लाई भी बढ़ता है, पॉजिटिव रिलेशन होता है, ऑलवेज रिमेंबर। ठीक है जी। डिमांड में उल्टा होता है, सप्लाई में पॉजिटिव रिलेशन होता है।
यस सर। सर एक बार डिमांड में बता देंगे क्या होता है सर?
डिमांड में प्राइस जब घटता है तो क्वांटिटी बढ़ता है, और प्राइस बढ़ता है तो क्वांटिटी घटता है। सोचो ना भाई, इस पेन की कीमत है दस रुपये, और अगर कोई कस्टमर है, इस पेन की कीमत दस रुपये है तो कस्टमर दस पेन खरीद के ले जाता है।
जी सर।
पेन की कीमत दस रुपये से सात रुपये हो जाए, घट जाए, तो कस्टमर कितना खरीदेगा? पहले दस खरीदता था, अब वो दस से ज़्यादा खरीदेगा। सात रुपये हो गया ना, प्राइस घटा, उसको सस्ता मिलेगा तो ज़्यादा खरीदेगा, महँगा मिलेगा तो डिमांड कम कर देगा।
अच्छा। हाँ सर।
सप्लाई में उल्टा होता है, सप्लाई हम प्रोड्यूसर लोग हैं, हम बेच रहे हैं, तो जब प्राइस बढ़ेगा ना तो हम ज़्यादा सामान बेचेंगे।
अच्छा।
क्यों? क्योंकि हमें प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा होता है, समझ रहे हो? और ज़्यादा प्राइस पे हमें ज़्यादा फ़ायदा होता है, तो हम ज़्यादा बेचेंगे। मैं प्रोड्यूसर हूँ भाई, अगर मैंने आलू का प्रोडक्शन करा, मैंने आसान शब्दों में बता रहा हूँ, मैंने गेहूँ का प्रोडक्शन करा, वीट, राइस, तो मान लो अगर मैंने कब बेचूँगा मैं ज़्यादा, जब मेरे को पैसे ज़्यादा मिलेगा, है ना। तो जब मार्केट में चीज़ों की दाम ज़्यादा बढ़ता है तब मैं ज़्यादा बेचता हूँ, कम रहेगा तो नहीं बेचता, मैं स्टोर करके रखता हूँ अपने घर पे कोल्ड स्टोर में कि अभी नहीं बेचूँगा जी, जब कीमत मेरे को सही मिलेगा तभी सामान बेचूँगा ना, ऐसा होता है। तो जब प्राइस बढ़ता है तो सप्लाई हम ज़्यादा करते हैं, जब प्राइस घटता है तो सप्लाई हम कम करते हैं। ओके, तो ये भी, अब ये जो क्वांटिटी सप्लाइड है ना, यहाँ पे लिख लेना, ये राम का है। दूसरा एक बनाओ, ये मार्केट वाला बना रहा हूँ मैं, मार्केट सप्लाई स्केड्यूल। मार्केट वाले में क्या होगा, ध्यान से सुनना जी, एक काम करते हैं इस बार बढ़िया सा आपको वो बनाते हैं।
तो ये हो गया आपका रुपीस, ये हो गया यूनिट्स, ये है आपका प्राइस और ये है क्वांटिटी सप्लाई। ये है मिस्टर राम का। इसके अलावा एक और मैंने बनाया, एक और बनाया हमने, और उसके बाद एक और बनाया Q X.
सर मैं क्वांटिटी को शॉर्ट फॉर्म क्या लिखा है sir?
Q X का मतलब है क्वांटिटी सप्लाइड।
क्यू एक्स, ठीक है, ठीक है सर।
ये है मोहन का, मोहन का है, राम का, ये भी क्यू एक्स है और ये भी यूनिट्स में है। और यहाँ पे हो जाएगा मार्केट, मार्केट का क्यू एक्स मतलब राम प्लस मोहन, और ये भी यूनिट्स में रहेगा। ठीक है जी, ये भी यूनिट्स में रहेगा। तो यहाँ पे लिख लो 10 8 6 4। राम का कितना था? 200, 190, 180, 170। मोहन का हमने बना दिया है कितने? 100, 90, 80, 70। तो मार्केट का मतलब क्या होता है जी? मार्केट सप्लाई का मतलब होता है मार्केट में जितने भी सप्लायर हैं सभी सप्लायर्स के सप्लाई ऐड कर दो। तो यानी कि 200 प्लस 90, 290, 280, समझ रहे हो आप, 260 और 240।
हम्म सर।
तो ये वाला है मार्केट सप्लाई। और ये इंडिविजुअल हो गया, एक एक, राम का अलग, मोहन का अलग, समझ रहे हो आप। तो ये आपकी इंडिविजुअल सप्लाई स्केड्यूल है और मार्केट सप्लाई स्केड्यूल है। और इसको ना यहीं पे आप बना लेना नंबर 1 नंबर 2,
सर एग्जाम में कैसे आ सकता है ये क्वेश्चन सर?
नहीं इधर अभी मैं आपको बता दूँगा, डोंट वरी, पहले आप लिख लो, क्वेश्चंस भी बताएँगे वो नेक्स्ट क्लास में आपको बता देंगे।
ये मार्केट सप्लाई एक सेकंड सिलेक्टेड।
मेरे को ना ये बताना था यहाँ पे ना इंडिविजुअल सप्लाई कर्व बताना था, और दूसरे में मुझे बताना था मार्केट Supply curve, individual supply curve और मार्केट सप्लाई कर्व बताना था, बट <clears throat> टाइम हो चुका है, क्या करें आपको बता दें,
हाँ सर बता दीजिए।
मेरी दूसरी क्लास भी है। चलो आपको यहाँ पे लिखा देते हैं एक्सप्लेनेशन, आपको नेक्स्ट क्लास में दे देंगे।
सर
हाँ जी
सर नेक्स्ट क्लास में ही करवा देना।
चलो नेक्स्ट क्लास में करा देते हैं, यहाँ तक रहने देते हैं। ये बना के रखना थोड़ा, मेरी भी क्लास है अभी सात बजे, ठीक है ना।
ओके सर
अब थोड़ा सा बुक से भी आपको पढ़ के रखना है, ओके,
ठीक है सर।
ठीक है ना। ये सारी चीज़ें नेक्स्ट क्लास तक जो है आपको लर्न करके रखना है, डेफिनेशंस और समझ के और सारी चीज़ें, और कर्व जो है नेक्स्ट क्लास में आपको बता देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
सर कल होगा Accounts की क्लास सर?
क्या कह रहे हो?
Accounts की क्लास सर कब होगी?
एक सेकेंड,
तो आज क्या डे है सर?
हाँ उसकी सारी चीज़ें अभी बता देते हैं, पहले तो इसको, इसको क-, वो कर देते हैं ना एंड। तो ये आज की क्लास यहीं तक है ना, इसको रहने देते हैं। हमारी आज फर्स्ट क्लास थी ना इस चैप्टर का, हाँ जी ठीक है, ओके। तो इ-, इस, इसके बाद वाला जो है हम सेकंड क्लास में करेंगे।